प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम वाटिका कक्षा 5 पाठ 10 चेतक की वीरता इस पाठ के अभ्यास प्रश्नों के हल देखेंगे। सबसे पहला हमारा प्रश्न है, चेतक किसके इशारे पर मुड़ जाता था? इस प्रश्न के उत्तर में आप लिखेंगे, चेतक महाराणा प्रताप के इशारे पर मुड़ जाता था। देखते हैं अगले प्रश्न को, चेतक की टापों का दुश्मन पर क्या असर होता था? चेतक की टापों को सुनकर दुश्मनों का दिल दहल जाता था। देखते हैं अगले प्रश्न को, चेतक शत्रु की सेना पर किस प्रकार टूट पड़ता था? इस प्रश्न का उत्तर आप लिखेंगे, चेतक शत्रुओं की सेना पर भयानक बादलों की तरह टूट पड़ता था। देखते हैं अगले प्रश्न को, चेतक किस तरह की चाल से निराला दिखाई पड़ता था? अपनी चौकड़ी चाल से, अपनी चौकड़ी अपनी चौकड़ी सी चाल से चेतक निराला दिखाई पड़ता था। देखते हैं अगले प्रश्न को, चेतक को कोड़े नहीं लगाने पड़ते थे क्यों? उत्तर, चेतक को कोड़े नहीं लगाने पड़ते थे बल्कि वह महाराणा प्रताप के मात्र इशारे से ही समझ जाता था। देखते हैं अगले प्रश्न को, क्या देखकर बैरी समाज दंग रह गया? उत्तर, चेतक अपने पैरों से दुश्मनों को कुचल रहा था, जिसे देखकर बैरी समाज दंग रह गया। अब देखते हैं अपने अगले प्रश्न को, हम महाराणा प्रताप को क्यों याद करते हैं? इस प्रश्न का उत्तर है, हम महाराणा प्रताप को उनकी बहादुरी और पराक्रम के लिए याद करते हैं। देखते हैं अब हम अपने नेक्स्ट प्रश्न को, इन पंक्तियों के अर्थ लिखिए। पहली पंक्ति है, राणा प्रताप के घोड़े से पड़ गया हवा का पाला था। तो इसका अर्थ क्या है, भावार्थ क्या है? राणा प्रताप का घोड़ा हवा को भी पछाड़ कर तेज भागता था, ये इसका मतलब है। अगली पंक्ति है, विकराल वज्रमय विकराल वज्रमय बादल सा अरी की सेना पर गहर गया। तो इसका अर्थ क्या है? भयानक कठोर बादल के रूप में चेतक दुश्मनों की सेना पर टूट पड़ा, ये इसका अर्थ है। अब देखते हैं हम अपने अगले प्रश्न को, इसमें हमें क्या करना है? प्रश्न तीन, कविता के आधार पर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो जहाँ पर ये लाल रंग से शब्द लिखे हैं, ये खाली स्थानों में भरे गए शब्द हैं। महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम था चेतक। घोड़े की बहादुरी से दंग रह गया दुश्मन भी। चेतक का इशारा पाते ही मुड़ जाता था राणा प्रताप। युद्ध क्षेत्र में भर भर कर चेतक निराला बन गया था। चौकड़ी, ये इन, ये खाली स्थान भर देंगे आप। आप देखते हैं इसमें प्रश्न चार, सोच विचार बताइए। चेतक को निराला क्यों कहा गया? उत्तर आप बताएंगे, चेतक अपने आप में अनोखा था इसलिए उसे निराला कहा गया। अब देखते हैं हम इसमें भाषा के रंग। नीचे दी, नीचे दिए गए शब्दों के तुकांत शब्द कविता से खोजकर लिखिए। अब इनके हमें तुकांत शब्द लिखने हैं। निराला, पाला, कोड़ा, घोड़ा, चाल, भाल, लहर, ठहर, ढंग, रंग, ये हो गए हैं तुकांत शब्द। अब देखते हैं अगले प्रश्न को। इसमें हमें क्या करना है, नीचे लिखे शब्दों को सही क्रम में रखकर वाक्य बनाइए। तो हमने वाक्य बना दिए हैं। आपकी किताब में इन्हें आगे पीछे लिखा गया है शब्दों को, आप यहाँ से सही वाक्य देख सकते हैं। पहला है, घोड़ा सरपट दौड़ता है, चेतक से पड़ा हवा का पाला था, घोड़ा चेतक बहुत बहादुर था, चेतक महाराणा प्रताप को लेकर उड़ जाता था। ये हमने सही वाक्य बना दिए हैं। अब यहाँ पर आपको स्त्रीलिंग शब्द लिखने हैं, जैसे घोड़ा का घोड़ी, ठहरा ठहरी, दौड़ा दौड़ी, गिरा गिरी। ये हुए इनके स्त्रीलिंग शब्द। अब आगे इसमें अगला प्रश्न है जो आपसे पूछा गया है, कविता में आए युद्ध से संबंधित शब्दों को लिखिए। जिनका जो शब्द युद्ध से जुड़े हैं वे लिखने हैं, जैसे रण, भालों, ढालों, करवालों, निशंग। ये शब्द ऐसे हैं जो युद्ध से जुड़े हैं। अब देखते हैं इसमें हम प्रश्न छः को तुम्हारी कलम से। कविता में चेतक की वीरता के बारे में बहुत सी बातें बताई गई हैं। इनमें से कोई, कोई सी चार बातें लिखिए जो आपको बहुत पसंद आई हों। अब इनमें से जो भी बातें आपको पसंद आई हों आप स्वयं लिख सकते हैं। देखते हैं सातवें प्रश्न को अब करने की बारी। अब ये काम क्या है, चेतक पर सवार राणा प्रताप का चित्र बनाइए। इसको आप खुद से बना सकते हैं। कविता का हाव भाव के साथ सस्वर वाचन का अभ्यास कर कक्षा में सुनाइए, ये भी आप स्वयं कर सकते हैं। राणा प्रताप से संबंधित और जानकारी पुस्तकालय से पता कीजिए, ये भी आप अपने टीचर्स की हेल्प से स्वयं कर सकते हैं। अब इसमें पाठ के आधार पर मेरे दो प्रश्न, अब इस कविता के आधार पर मेरे दो प्रश्न आपको बनाने हैं। पहला सवाल है, महाराणा प्रताप के घोड़े का क्या नाम था? एक तो ये बना सकते हैं। चेतक की मुख्य विशेषताएं क्या थी? एक ये बना सकते हैं। अब देखते हैं हम इसमें लास्ट प्रश्न को, इस कविता से मैंने सीखा, ये आप स्वयं लिखेंगे अपने टीचर्स की हेल्प से, और मैं करूँगी या करूँगा ये भी आप स्वयं लिखेंगे। तो इस तरह से प्यारे बच्चों इस वीडियो में हमने वाटिका कक्षा 5 के पाठ 10 चेतक की वीरता इस पाठ के अभ्यास प्रश्नों का हल देखा है। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद प्यारे बच्चों।